Hi friends, welcome back to my channel V beauty art and ideas में स्वागत है आपका। आज हम straight hair cut करना सीखेंगे। कोई भी हेयर स्टाइल कट करने के पहले आपके बाल अच्छे से धुले हुए और साफ़ होना चाहिए। दूसरी चीज़, आपके उलझे हुए बालों को अच्छे से कोम करके लेना चाहिए। बाल बिल्कुल भी उलझे हुए नहीं रहना चाहिए। कोई भी हेयर स्टाइल कट करने के पहले अच्छे से कोम कर लेंगे इस तरह से। अब यहाँ पे मैं पोनी टेल डालूँगी। बहुत नीचे के साइड में हमें पोनी टेल डालना है। सारे बालों को अच्छे से इस तरह से पकड़ लेके एक बार फिर से मैं सामने के साइड ले लूँगी और एक बार कोम करूँगी। कुछ उलझे हुए बाल रहेंगे तो उसे भी हम ठीक कर देंगे। Straight hair cut करने के लिए आपको किसी की मदद लेने की ज़रूरत नहीं है। पार्लर जाके ढेर सारे पैसे खर्चा करने की भी ज़रूरत नहीं है। long hair सबको पसंद है, त्यौहार हो या फंक्शन, long hair में कोई भी हेयर स्टाइल बनो बहुत खूबसूरत दिखता है। और long hair साड़ी और घाघरा चोली इन पे तो बहुत अच्छा लगता है, चाहे आप बन बनाओ या चोटी बनाओ। दूसरे हेयर स्टाइल में आप अगर हेयर स्टाइल बनाने जाते हो तो काफ़ी सारे क्लिप्स आपको बालों में लगाना पड़ता है। long hair रहता है तो अगर हेयर स्टाइल बनाएंगे तो काफ़ी सारे पिन्स आपको लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इस तरह से हमें पोनी टेल डाल लेना है और एक और रबर बैंड यहाँ पे मैं सेट कर ले रही हूँ। मुझे तो long hair बहुत अच्छे लगते हैं तो यहाँ पे मैं long hair ही रखती हूँ और straight cut करती हूँ, और वो भी सेल्फ में। तो यहाँ पे मैंने एक और रबर बैंड लगा लेके नीचे की साइड में इस तरह से कर ले रही हूँ। अब इसे और थोड़ा नीचे की साइड में कर लेती हूँ। आपको जितने बाल कट करना है उसके हिसाब से इस रबर बैंड को सेट कर लेना है। यहाँ पे रबर बैंड लूज़ हो गया है तो यहाँ पे मैं अच्छे से फिर से रबर बैंड को टाइटली सेट कर लूँगी। रबर बैंड को मैंने नीचे करी हूँ, फिर से लूज़ हो गया है तो यहाँ पे अच्छे से टाइटली हम सेट कर लेंगे। यहाँ पे इस तरह से आप झुक के भी देख सकते हो कि हमारे बाल जो है वो straight में है क्या नहीं। अब यहाँ पे हम बालों को साइड में लेंगे। इस तरह से साइड में लेने के बाद आप रबर के ऊपर के बाल देख सकते हो कि हमें ऊपर नीचे दिख रहे हैं, इसलिए रबर बैंड लगाना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे फिर से एक बार मैं चेक कर लूँगी कि मुझे बाल कितने कट करना है। तो मैं कमर के नीचे तक बाल कट करूँगी इतने से, तो यहाँ पे ये बाल एकदम बराबर है। फिर से हम साइड में ले लेंगे। अब यहाँ पे हम सीज़र ले लेंगे। इतने सारे बाल मैं कट करने वाली हूँ। बालों को इस तरह से पकड़ के रबर बैंड के नीचे की साइड से हमें बालों को कट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने बाल कट कर ली हूँ। अब हम इन बालों को साइड में रख लेंगे। आपके सामने ही मैं रबर बैंड्स को निकाल के दिखाती हूँ कि मेरे बाल straight में कटे हैं या फिर अनइक्वल हो गए हैं या फिर अच्छे नहीं दिख रहे हैं।
ऊपर का भी रबर बैंड निकाल देंगे। आप देख सकते हो बहुत ही आसानी से किसी की भी मदद नहीं लिए जैसा straight hair cut कर सकते हो, वो भी बैक साइड से। राइट साइड नीचे की साइड में एक वीडियो चल रही होगी, यही रेमेडी मैं अपने बालों में लगाती हूँ, मेरी चैनल पे है, आप देखना चाहे तो जाके देख सकते हैं। फ्रेंड्स बहुत ही मुश्किल से वीडियो शूट करती हूँ मैं, तो प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, बेल आइकॉन क्लिक करके नोटिफिकेशन भी ऑन कर देना। फ्रेंड्स आपको दिख रहा है या नहीं दिख रहा मुझे पता नहीं चल रहा है, मैं उठ के आपको दिखाती हूँ थोड़ा सा जूम करके। यहाँ पे मैंने बालों को अच्छे से कोम करके ली हूँ, बालों को मैंने किसी तरह से सेट नहीं करी हूँ। वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, आपका लाइक हमें मोटिवेशनल करता है और भी अच्छी वीडियोस बनाने के लिए। फिर नई वीडियो के साथ फिर जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।